जेहिन बच्चो आज हम पढ़ेंगे पार्ट चार ये पार्ट में आपको स्लेवर्स के अकॉर्डिंग करा रही हूं तो आईए शुरू करते हैं पार्ट का नाम है पुष्पल शाकाने अता हम पढ़ेंगे फुल फल और सब्जियों के बारे में तो ठीक है ध्यान जे सुनना आयम कह यह क्या है आयम पलांडू अस्ति यह प्याज है आयम कह यह क्या है आयम पटोला अस्ति यह परवल है आयम कह यह क्या है आयम पंसह अस्ति यह कटहल है आयम कह यह क्या है आयम रप्तांडं अस्ति यह टमाटर है आयम कह यह का आयरत भी है यह यह आपको इस्तिलन पुले में भी दिया गया है यह कह यह क्या है यह मालती अस्ति यह चमेली है योम का सब्सक् 개 है एम शिंबा अस्ति शिंबा कार्थ है सेम एम का यह क्या है एम जालेनी अस्ति यह तो रही है एम का यह क्या है एम तुम्भी अस्ति तुम्भी मैं आपको बताती हूँ यह लौकी होती है ठीक है इदम किम यह क्या है वह क्या है यह वह यह सब सेमी है इसमें आपको शब्दों को चेंज कर दिया है तो इदम पाटलम अस्ति इदम पाटलम अस्ति तो यह आपको फूल दिया हूँ गुलाब का कि यह है गुलाब का फूल है तो इसमें इसमें दिया हूँ है इदम इस्थल पदमम अस्ति इस्थल पदमम कार्थ है गेंदे का फूल इदम किम यह क्या है इदम अमरित फुलम अस्ति अमरित फुलम कार्थ है अमरोद यह अमरोद है इदम किम यह क्या है इदम मातुलनम अस्ति यह मुसमी है इदम किम यह क्या है इदम प्रिया फुलम अस्ति प्रिया फिलम कार्थ है नाश पती इदम किम यह क्या है इदम आमरम अस्ती यह आम है इदम किम यह क्या है इदम जम्बीरम अस्ती जम्बीरम यह दिया हुआ इसमें नीबू इदम किम यह क्या है इदम तरबूजम अस्ति यह तरबूज है इदम का यह क्या है इदम लीच का अस्ति लीच का आपको पता है लीची बोलते है उसको इम का यह क्या है इदम मदुक करकटी अस्ति यह पपीता है आयम कह यह क्या है आयम शकंकंद अस्ति यह शकरकंदी है आयम कह यह क्या है आयम कुश्मांड़ अस्ति कुश्मांड़ जो उसको बोलते आप जो सब्जी होती है यह सीता फल ठीक है यह पार्ट आपको समझ में आ गया होगा धन्यवाद